हिंदी साहित्य की अनुपम और बेजोड़ कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye वर्तमान में हिंदी की प्रतिष्ठित लेखिका कल्पना मनोरमा जी की लिखी हुई कहानी इत्ती सी खुशी। तो शुरू करें कहानी। सातवीं मंजिल से मैं नीचे झांक रही थी। कामायनी सोसाइटी के पार्क का मनभावन दृश्य धूसर हो चुकी मेरी आंखों के लिए भोर की नरम ओस जैसे लग रहे थे। सौंदर्य का व्याकरण समझते हुए मैंने पलट कर अपने चारों ओर देखा तो जल्दी जल्दी बालकनी में पड़ी अपनी उदास, पुरानी और बेरंग वस्तुओं को ढकेल कर किनारे कर दिया। दो चार ठीक ठाक पौधों वाले गमलों को बालकनी की दीवार पर रख दिया ताकि आठवीं मंजिल से जब लोग हमारी ओर देखेंगे तो हम अच्छे दिख सकेंगे। बाहर से सुंदर दिखना ही आज का मूल मंत्र है ना। विचारते हुए मैंने फिर से नीचे देखा। एक महिला इंग्लिशी परिधान में लिपटी लिफ्ट से नीचे निकलकर गाड़ी में बैठकर फुर हो गई। ये ज़रूर बाजार गई होगी। दिवाली के दिन चल रहे हैं ना। क्या मुझे भी इस धनतेरस कुछ खरीद लेना चाहिए? वैसे तो न जाने कब से ज़िंदगी की मीन मेख ने कभी कुछ खरीदने ही नहीं दिया। क्या सच में एक कटोरदान ले लूँ जो वृंदा मौसी के घर देखा था? विचारों में काफ़ी उथल पुथल के बाद भी मैं कोई ढंग का निर्णय न ले सकी थी। अभिलाषा का ताप जब मेरे मन को तपाने लगा तो बालकनी में पड़ी कुर्सी में बैठकर धीरे धीरे शाम का उतरना देखने लगी। जीवन की उपेक्षाओं के किनारों पर जब मन शांत हुआ तो अचानक कान हरकत में आ गए। घर के अंदर से आवाज़ें आ रही थीं। मेट्रो सिटी में रहने के अपने ही दुख हैं भाई। क्यों भाई? अरे यहाँ ना चैन से जिया जा सकता है ना ही मरा। दो लोग आपस में बातें कर रहे थे। दो लोग आपस में बातें कर रहे थे। एक दूसरे के साथ हो रहे वाद विवाद में उलझी आवाज़ों में अब के मोटी आवाज़ में किसी ने कहा, गांव से अपने सिर पर पांव रखकर शहर की नीयत समझे बगैर हम भागकर यहाँ चले तो ज़रूर आते हैं, पर अपना चैन अनजाने ही खो बैठते हैं। अगर अपने संस्कार और संस्कृति के साथ जीना भी चाहो तो यहाँ बृहस्पतिवार की लोई के लिए गाय नहीं मिलती, नवरात्रि में कन्या भोज के लिए कन्याएं नहीं मिलती और दान पुण्य के लिए सच्चे ज़रूरतमंद लोग नहीं मिलते। जो मिलते हैं वे भी जुआरी शराबी, जिनको कुछ देना मतलब उनके परिवार को विपत्ति में डालना। हे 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 हे। चल छोड़ो यार, आज तो अपनी जमेगी ना। दोनों आवाज़ें थमी तो खिखिया कर हंसने का सम्मिलित स्वर गूंज उठा। अपनी जगह बैठे रहना मुझे मुश्किल लगा तो झपट कर मैंने अंदर झांकते हुए बेटे से पूछा, केतन ये कौन है जो अजीब अजीब बातें करता जा रहा है?
अम्मा, मैं आपको बताना भूल गया, इलेक्ट्रीशियन को बुलाया है, वही अपने हेल्पर से बात कर रहा है, बेटे ने मेरे पास आकर धीरे से कहा। अच्छा, बड़ी अलग सी बात कर रहे हैं दोनों। धीरे बोलो प्लीज़। अम्मा, अब आप गलियों वाली बस्ती में नहीं, एक संभ्रांत सोसाइटी में रह रही हो, तो यहाँ के नियम भी आपको सीखने पड़ेंगे। अच्छा चलो, आपके छालों की दवाई दिलवा लाता हूँ, देर होगी तो बाज़ार में ठेलम ठेल मच जाएगी। मुझे समझाकर बेटा तुरंत भीतर की ओर मुड़ गया। अम्मा जल्दी करना, मैं तैयार हो रहा हूँ, उसने फिर से दोहराया। हाँ हाँ ठीक है, इन्हें जाने तो दो। ओके, बेटे ने हंसकर कहा और दीवार पर लगी पेंटिंग को पोंछने लगा। मुझे बेटे का साथ ऐसा लगा जैसे साथ फूलों का। जब किसी से हम स्नेह करते हैं तो उसकी हर बात में सकारात्मकता खोज ही लेते हैं। सही तो कहा केतन ने, बाजार का दूसरा नाम ही ठेलम ठेल होता है। लाने को मैं खुद दवाई ला सकती थी, लेकिन त्यौहार के दिनों में बच्चे जितना नज़दीक रहें माँ बाप को उतनी खुशी मिलती है। सोचते हुए त्यौहार की गमक मेरी आंखों में उतर आई। मन हल्का हुआ तो थोड़ी देर पहले की रिक्तताएं अपना अस्तित्व खो बैठी। अब चलो अम्मा, वे लोग चले गए। अच्छा, कौन से कपड़े पहनूं? जो आपको पसंद हो, बेटे ने कमरे की खिड़की बंद करते हुए कहा। बस दो मिनट का समय दो, अभी चलती हूँ। कहते हुए मैंने अलमारी खोली तो एक तोतई रंग का कुर्ता मेरे हाथ में आया। उलट पलट कर देखा और उसे वापस रख दिया। अब इसे बाहर नहीं पहनूंगी। पहले की बात और थी, बेटे को अच्छा नहीं लगेगा सोचते हुए एक ठीक ठाक साड़ी निकाल कर पहन तो ली, लेकिन परेशानियों में गुजरे अपने जीवन के कई वाक़ये याद आने लगे तो मन अशांत हो गया। घर से निकलते हुए बेटे ने टोक दिया, क्या बात है अम्मा, आप इतनी चुप क्यों हो गई? सब ठीक तो है? छाले में ज़्यादा दर्द है? नहीं तो जब उम्र बढ़ने लगती है तो चिंताओं की सूची बनिए के ब्याज जैसी बढ़ने लगती है। कहना चाह कर भी कहा नहीं। बोली, कुछ खास नहीं। दो कदम आगे बढ़ते हुए उसने कहा, अम्मा मुझे कुछ गैस्ट्रिक जैसी फील हो रही है, लिफ्ट की जगह सीढ़ियाँ ले लें? सोचा बच्चे ने इतने मन से हमारे सीढ़ियों वाले जीवन में लिफ्ट को प्रगटाया है तो क्या हुआ, चलो उसके कहने का मान रख लेती हूँ। किंतु मेरे घुटनों ने सिरे से इनकार कर दिया और हम चुपचाप लिफ्ट से उतर गए। सारा दिन कंप्यूटर से चिपके रहते हो, गैस नहीं बनेगी तो और क्या होगा, थोड़ा बहुत घूम टहल लिया करो, कहकर मैंने उसकी बात न मानने की अपनी ग्लानि थोड़ी कम करने की कोशिश की।
बेटा ड्राइविंग सीट पर बैठ गया और मैं उसकी बगल में। हम गेट पर पहुँचे तो सलाम कर गार्ड ने गेट खोल दिया। अब गेट खोलना तो उसकी ड्यूटी बनती थी, लेकिन सलाम ठोकने की क्या ज़रूरत थी? गाड़ी चल रही थी, सो सड़क पर पहुँचते ही रफ्तार में आ गई। मैंने सोचा, जाने दो, जिसको जो करना है करे, मुझे क्या। लेकिन फिर एक अजीब सी जिद उठकर मेरे दिमाग को खटखटाने लगी और मैंने बोलना नहीं, खींचना शुरू कर दिया। गार्ड से कह देना, जिसे पसंद हो उसे सलाम किया करे, कम से कम मुझे तो ना ही करे। उम्र देखिए उसकी, मेरे पिता के बराबर होगी, और तुम गाड़ी ज़रा आराम से चलाया करो। साहब हो गए सबके लिए, मेरे लिए वही केतन हो जो कंधे से लटक लटक कर टॉफ़ी मांगा करते थे। एक सांस में बहुत कुछ कहते हुए स्टीयरिंग पर हाथ रख मैं ज़बरदस्त भड़क उठी, लेकिन उसे मुस्कुराकर अपने माथे पर पड़े बालों को सहलाते हुए कहा, जब तुम मेरे साथ हो तो ना मुझे कुछ होगा और ना ही गाड़ी को। और हाँ, ये मिडिल क्लासियत छोड़ो अम्मा, कहकर होंठों को गोल गोल बनाकर सीटी बजाने लगा। उसका आखिरी वाला वाक्य शायद गार्ड वाली बात के लिए था। दौड़ती हुई गाड़ी थोड़ी सी स्लो चलने लगी थी। मुझे लगा बेटे पर मेरे कहने का गाढ़ा असर हुआ है, लेकिन मैं गलत थी। गाड़ी लाल बत्ती पर रुकने के लिए स्लो हुई थी और देखते देखते हम कतारों में आ गए थे। ये नज़ारा कभी टीवी पर देखा करती थी, आज अपनी गाड़ी में हूँ। सोचते हुए बेटे पर नाज हो आया। खिड़की की तरफ वाले हैंडल को पकड़ बाहाँ पर सिर टिका लिया। कोई कोई बात सार्थक होने में आदमी की तिहाई ज़िंदगी खपा लेती है। सोचते हुए जितना सामने से नज़ारा देख सकती थी देखने लगी, क्योंकि घर से बाहर निकलकर ज़्यादा चकमक करना भद्रता की निशानी नहीं होती। केतन के पिता के द्वारा मुझे कई बार समझाया जा चुका था। धप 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 खिड़की के कांच पर पड़ने वाली धप धप से मेरी तंद्रा टूटी तो देखती हूँ एक लड़की मैले कुचैले कपड़े, उलझे बाल और पपड़ाए होंठ लिए एक मरगिल्ला सा उघारे बदन बच्चा कांख में दबाए बार बार मेरी ओर कुछ मांगने के अंदाज में दांत निकाल रही थी। बिना देर किए मैं पर्स से सिक्के वाली थैली निकालने लगी जो मैंने इन्हीं जैसे लोगों के लिए बना रखी थी। बेटे ने घूमकर मुझे देखा, प्लीज़ अम्मा कुछ देना मत। क्यों? अरे इनका तो ये धंधा है। उसकी ओर से आया अप्रत्याशित वाक्य सुनकर मैं धक्क से रह गई। मन ग्लानि से भर गया। मेरे उसके साथ होने की खुशी छिटक गई। बेटे के ऊपर मुझे क्रोध हो आया। इसको अगर ऐसा बोलना ही था तो तुलसी बाबा को लिखना ही नहीं चाहिए था। तुलसी पंछिन के पिए घटे न सरिता नीर, धर्म करे धन ना घटे जो सहाय रघुवीर। अपने ग्रंथों से युवाओं का न जुड़ना और समय की बेअदबी पर भारी खिन्नता उमड़ पड़ी। खाक हम विकसित हो रहे हैं, क्या विकसित होना किसी की ज़रूरत को अनदेखा करना होता है? ये मेरा बच्चा इतना कम भी नहीं कमाता है और इसकी नीयत देखो। सोचते हुए मन में विक्षोभ के साथ क्रोध उबल पड़ा।
अपनी बनाई परंपराएं जब अपने ही तोड़ते हैं तो आवाज़ नहीं आती, लेकिन दिल जार जार रो पड़ता है। मैंने अपने आप को सांत्वना देने की चेष्टा की। क्या बोला अम्मा, और तुम उसी बात को क्यों पकड़े बैठी हो, थोड़ा प्रैक्टिकल बनो। उसकी इस बात पर मुझे कुछ नहीं बल्कि बरस पड़ना था, फिर भी मैं कुछ नहीं बोली, लेकिन उसने बोलना जारी रखा। अम्मा तुम नहीं जानती मेट्रो सिटी के तामझाम, यहाँ की संस्कृति बड़ी निराली और नीरस है। तो क्या हुआ, हम क्या जानवर बन जाएं? अपना गुस्सा पीते हुए धीरे से बोला तो मुझे मेरे कान की लवें गर्म होती सी लगी। अम्मा, यहाँ हर एक भिखारी के लिए अलग अलग चौराहा अलॉटेड है और बाकायदा इनको संचालित करने के लिए ठेकेदार होते हैं। उनका ये बहुत बड़ा कारोबार है। तुम किस किस को दे सकोगी? मैंने तो इसलिए कहा। क्या मतलब? मतलब भिखारी दिन भर अपना प्राण होम कर कर जितना कमाता है, रात ठेकेदारों को सौंप देता है। जिस लड़की के लिए तुम उदास हो, क्या पता उसकी गोद वाला बच्चा भी उसका ना हो। बेटे ने शांत मन से कहा। तुम क्या कहते जा रहे हो केतन, मुझे समझ नहीं आता। मैंने नाराज़गी व्यक्त की। ये आपकी मर्जी, मैं समझ रहा हूँ कि मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ। अब की उसने ये बात बिल्कुल सपाट चेहरे से कही थी। उसकी मुख मुद्रा देखकर मेरी छाती पर बोझ सा आ गिरा। कैसा है ये महानगर, यहाँ लड़कियाँ तो सुरक्षित नहीं, बूढ़े लोग नौकरी के हाथों लुटकर अपनी जान दे बैठते हैं, बचे भिखारी, वे भी भीख जैसा कर्म औरों के लिए करते हैं। इससे तो अच्छा होता ये लोग ज़्यादा के फेर में ना पड़कर अपने छोटे गांव कस्बे को छोड़कर यहाँ आते ही नहीं। कम से कम वहाँ रहकर जो जितना रूखा सूखा कमाता, पूरे स्वामी भाव से अपनी पूंजी समझकर बरतता तो। विचारों के बवंडर ने मन की भीतरी परतों को बुरी तरह छील डाला था। अब तक हमारे बीच हंसी खुशी की सारी बातें गायब हो चुकी थीं। ज़रूरत भर हम एक दूसरे से बोल रहे थे। थोड़ी देर में हम अपने गंतव्य पर पहुँचे तो बेटे ने कहा, आप गाड़ी में बैठोगी या? बिना बोले मैंने गाड़ी में बैठे रहने का इशारा किया तो उसने गाड़ी के शीशे डाउन किए और प्रिस्क्रिप्शन लेकर चला गया। मन के बढ़े हुए तापमान में पार्किंग में लगी गाड़ी के भीतर बैठना भी मेरे लिए कठिन काम लगने लगा था। दिमाग बोरियत ओढ़ता उससे पहले मेरी नज़र टाइम पास जैसा कुछ ढूंढने लगी। देखा सड़क के दाहिनी ओर एक कतार में मेगा मार्ट रोशनी से सराबोर अपने आंचल में हजारों ख्वाहिशें पूरी करने की दमखम समेटे मचल रहा है। चौराहे पर रेड लाइट से ये वाला दृश्य बिल्कुल अलग था। यहाँ बड़ी बड़ी रोशनी की दमकती हुई झालरों में गाड़ियों से उतरने वाले खिले खिले चेहरे न मेरी तरह छाले के दर्द में थे और ना ही उस लाल बत्ती वाली लड़की की तरह बेचारे। तेरस धन की हो तो धनवान ही ना उसका सुख भोगेगा। मेरे आत्मबोध ने मुझ पर एक तंज कसा।
कुछ मिनट चुप रहकर मैंने अपनी गर्दन बाईं ओर घुमाकर देखा। इस ओर फुटपाथ पर अंधेरा पसरा था, मानो किसी आलीशान कोठी के सामने फूस की जर्जर झोपड़ी सिर झुकाए उजाले के बीच अपने हिस्से का अंधेरा लीप रही थी। इसी विपर्यता को सम पर लाने के लिए आदमी दिन रात दौड़ता है, फिर भी स्थायी उजाले नहीं जुटा पाता। मैंने अकेलेपन का उपयोग करते हुए जोर से बोला और ऊपर की ओर देखने लगी। पेड़ निर्विकार भाव में लीन थे। ऐसे तटस्थ मन हम मनुष्यों को क्यों नहीं मिलते? चूंकि प्रश्न शून्य से किया गया था तो उत्तर मिलने की संभावना भी नहीं थी। खैर, मैंने इधर उधर देखा तो फुटपाथ पर एक कतार में चार रेहड़ियाँ खड़ी दिखीं, जिन्हें साकल से एक साथ बांधा गया था। एकता के इस रूप का मतलब रेहड़ियों को सुरक्षित बचे रहना था। विचारते हुए दिए भर खुशी मेरे होठों के भीतरी हिस्से पर तिर गई। लगभग दो मिनट बाद मैंने अपने बालों को संभालते हुए कार के शीशे से उसी फुटपाथ के दूसरे कोने पर झांका तो दृश्य बिल्कुल भिन्न देखा। एक जोड़ा मार्ट से आने वाली धुंधली रोशनी में सुनहरी पत्नी से अपनी रेहड़ी सजाने की जुगत में लगा था। बिकने के लिए चमकना कितना ज़रूरी है, ध्यान आया। रेहड़ी पर लंबे सरिये पर जो ऊपर से झुका था, दूधिया रोशनी छोड़ने वाली एलईडी जला दी गई थी। कचरे की बाल्टी में बची खुची कतरन डालकर किनारे रख दी गई। कागज़ की प्लेटें, पानी का कैंपर, काठ की चम्मचें सही जगह पर रख दी गई थीं। दो प्लास्टिक की चेयर रेहड़ी से हटकर डाल दी गई। थोड़ी दूर पर रखी बाल्टी से स्त्री ने पानी लेकर अपने हाथ मुंह धोए और छोटे से शीशे में खुद को देख रेहड़ी के पास आकर भट्टी के दो बार पाँव छुए। उसकी मांग में मुट्ठी भर सिंदूर भरा दिख रहा था। साथ वाला उसका आदमी ही होगा, मैंने सोच लिया था। वो औरत को देखकर मंद मंद मूछों में मुस्कुराया। आदमी के सिर पर जमी धूल की परत रोशनी में दूर से दिख रही थी। स्त्री ने उसे अपनी ओर झुकाकर साड़ी के पल्ले से उसका सिर साफ कर पल्ले को कमर में कस लिया। उसके आदमी ने मध्यम जलती अंगीठी पर बड़ा सा चीकट काला तवा चढ़ा दिया, यानी वो अब उसे ग्राहक चाहिए थे जो उसकी दुकान को बरकत प्रदान कर सकें। थोड़ी देर में आंखों में उजाले लिए रेहड़ी वाली स्त्री लंबी सी कलछुल से तवे पर टुन्न टुन्न करने लगी, जैसे कोई माँ अपने बच्चे का मन बहला रही हो। उसका पति कागज़ की प्लेट संभाल कर रख रहा था, मतलब अब वे दोनों बिक्री के लिए तैयार हो चुके थे। उनके बच्चों की आशाएं उनकी आंखों से झरती हुई लग रही थीं। त्यौहार वाली रात अपनी अविचल यात्रा पर थी। देखते देखते लगभग आधा घंटे बीतने जा रहा था। ग्राहक मेगामार्ट की रोशनी में समाते जा रहे थे। भूल कर भी कोई इस ओर नहीं देख रहा था। अब तो मैं भी चाहने लगी थी कोई तो खरीदार उसकी दुकान का शुभारंभ करे, लेकिन मेरे क्या किसी के भी चाहने से कुछ होता है क्या?
मैंने देखा रेहड़ी वालों का उत्साह धीरे धीरे ठंडा पड़ने लगा था, जैसे बेजोड़ फूले गुब्बारे से अपनी गति से हवा रिसती जा रही हो। रेहड़ी वाले सारे हथकंडे अपनाकर थकती जा रही थी, लेकिन कोई ग्राहक उधर फटकने का नाम नहीं ले रहा था। सड़क पर चहल पहल देखकर रेहड़ी वाली औरत अपने आदमी के कंधे के पास मुंह ले जाकर बुदबुदाई, लेकिन वो प्याज कतरने में व्यस्त बना रहा, कुछ बोला नहीं। वो तुनक कर खड़ी हो गई। अब उसकी आंखों से मायूसी झरने लगी थी और मेरा मन कचोटने लगा था। उन दोनों की लाचारी देखते देखते मुझे अपने बचपन के मुफलिस दिन अनायास याद आने लगे। मैं उनकी गमगीनी में भीगती चली गई। गरीबी के बुखार की दवा आखिर कब बन सकेगी? बुदबुदाते हुए बरबस ही मेरा हाथ अपने माथे पर चला गया। मन के साथ साथ मेरा माथा भी गर्म हो चला था। मैंने सीट का सहारा लेते हुए आंखें मूंद लीं और मुझे पता भी न चला अतीत के पन्ने फड़फड़ा कर पलटते चले गए। माँ, सुन रही हो ना? हाँ सुगंध, बोलो। इस बार दिवाली को मुझे भी नई ड्रेस चाहिए, मैंने मचल कर कहा। ये क्या कह दिया तुमने? तुम तो मेरा सबसे समझदार बच्चा हो। अब से नहीं रहूँगी। तुम मेरी सिधाई का गलत उपयोग करने लगी हो माँ, मैंने तुनक कर कहा। ना सुगंध, ऐसे नहीं कहते। दिदिया के पुराने कुर्ते से मैंने तेरे लिए एक बहुत अच्छी कुर्ती सिली है, पहनकर देखना, उसके आगे तुम्हारी सहेलियों की नई नई महंगी वाली फ्रॉकें भी फेल हो जाएंगी। झूठ, एकदम झूठ। पुराने कपड़े से सिली कुर्ती सुंदर कैसे लग सकती है? मैं कुछ नहीं जानती, इस बार मुझे नए कपड़े चाहिए। दिदिया के लिए आपने पीली साड़ी मंगवाई है, मुझे भी पीला कुर्ता चाहिए। उससे होड़ हिर्स मत करो सुगंध, इस घर में कुछ दिन की मेहमान है कुसुम, अच्छे से घर वर मिल जाए बस। क्या अभी से ना जोड़ें उसकी पहरन? माँ ने अपने को जब्त करते हुए कहा। पट्टी पढ़ाने में तुम एक नंबर हो माँ। ठीक है ठीक है, मुझे खाना दो। तुझे अकेले क्या, सबको बुलाओ ना। आ जाओ सब लोग। सभी एक साथ जुट आए, दिदिया भी। माँ आज हम शक्कर से रोटी खाएंगे, भाई ने कहा। भाई खाएगा तो मैं भी, मैंने भी कह दिया। क्यों, गुड़ और सब्जी काटती है तुम सबको, जो सारा दिन शक्कर शक्कर की रट लगाए रहते हो। शक्कर की वकालत करने पर माँ को इस बार सरकार इनाम देगी दिदिया। मैंने माँ पर तंज कसा तो भाई हा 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 करके हंस पड़ा, दिदिया नहीं। भाई ने अपनी बात फिर से कह दी। सुगंध दे दो ना, माँ बोली। फिर क्या शक्कर की कत्थई बोतल दौड़ती हुई हमारे बीच आ गई और भाई के साथ साथ हम दोनों में चुटकी चुटकी भर शक्कर माँ ने बांट दी। तुम भी खाकर देखो ना दिदिया, बहुत मीठी है। और माँ तुम भी, बहुत अच्छी लगती है शक्कर से रोटी, साथ में घी लगा लो तो कहने ही क्या। मैंने रोटी का टुकड़ा चुभलाते हुए कहा। हाँ हाँ पता है, जाओ जाकर रखाओ। दीपक की पीली रोशनी में माँ पीलिया की मरीज जैसी दिखी तो मेरा मन छन्न से रह गया।
तुझे मेरी कसम माँ, एक चुटकी शक्कर खाकर तुम भी देखो ना। ना बिटिया, महंगाई देखी है तुमने? माँ होठों में बुदबुदाई, फिर खाली बर्तन सी बोली, नहीं रे, तेरी दिदिया को ब्याहना है अब की साल, शक्कर खाएंगे तो कैसे काम चलेगा? माँ ने कहा। सांवले रंग रूप की माँ के गालों की निकली हड्डियाँ उन्हें दयनीय बना रही थीं। अपने ब्याह की बात और माँ का चिंतित स्वर सुन दिदिया उठ गई, लेकिन मैंने माँ से पूछा, माँ तुम इतना अपना मन को क्यों मारती रहती हो? अपने आप को देखो कैसी लगने लगी हो। राधा की अम्मा अभी भी कितनी सुंदर लगती है, जबकि वह तुमसे बड़ी हैं। मरने के लिए जा भाग यहाँ से। जब तुझे राधा की माँ पसंद है तो तू उनसे भी बोल बतला लिया कर। माँ के आगे मेरी एक ना चली। मैं बोतल रखने कमरे की ओर चली गई। लौटने पर देखा माँ गीली उंगली के सहारे ज़मीन पर छिटके शक्कर के दानों को उठाकर अपने मुंह में डाल रही थी। देखकर मुझे पता नहीं कैसा लगा कि मन रुआसा हुआ आया। मैं चीख पड़ी, माँ रुको ना माँ, मैं लाती हूँ शक्कर, कहकर मैं उल्टे पांव कमरे की ओर दौड़ गई। मेरी बात तो सुनो सुगंध, सुगंध। उधर माँ मुझे पुकार रही थी, इधर मैं माँ को, और बगल वाली गाड़ी पी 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 हॉर्न बजाए जा रही थी। मिले जुले शोरगुल से मेरे हाथ से अतीत की लड़ी छूटी तो देखा मैंने अपना गाड़ी का गेट खोल रखा था, जिससे बगल से निकलने वाली गाड़ी को दिक्कत हो रही थी। मैंने जल्दी से गेट बंद किया और जैसे आंखें बाहर की ओर उठी तो सीधे रेहड़ी पर फिर से जा गिरी। वहाँ अब भी खामोशी का आलम था, किंतु दोनों के हाव भाव में अब मुर्दे जैसी शिथिलता आ गई थी। उनकी आंखों में पड़ती दूधिया रोशनी अब मटमैली हो चली थी। उनके लटके निचोड़े चेहरे देखकर सोचा, आसपास निकलने वालों से चिल्ला चिल्ला कर कहूँ, मेरे मुंह में तो छाले हैं, पर तुम लोग तो इनसे कुछ खरीद कर खा लो, इनका भी त्यौहार रोशन हो जाए। लेकिन मन का सोचा और मूक चीखें भला कब किसने सुनी है। खैर करूं तो क्या करूं, भीख देकर मैं उनके स्वाभिमान को गिराना नहीं चाहती थी, ना ही दान देकर उनकी कार्मिक उमंग को क्षति पहुंचाना चाहती थी। किसी के मन की उथल पुथल यदि किसी के द्वारा देख सुन ली जाती तो दुनिया का रंग ही कुछ और होता। मैंने अपना पर्स संभाला और गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर रेहड़ी वाले की ओर चल पड़ी। पास में जाकर देखा तो दृश्य और भी झकझोरने वाला था। क्या बना रहे हो आप लोग? मैंने उत्साहित होकर पूछा। चिकन टिक्का खाइए ना, बहुत स्वाद है, एक बार खाओगी तो बार बार आओगी मेम साहब, मेरा दावा है। रेहड़ी वाले ने बड़े विज्ञापनी लहजे में कहा। मेम साहब बनाएं क्या एक प्लेट? अरे हाँ हाँ, उससे बोलकर मैं सोच में पड़ गई। मैं तो शुद्ध शाकाहारी हूँ, अब क्या करूँ? छाती के अंदरूनी भाग में मुझे जलन का एहसास हुआ।
अभी मुँह से शब्द नहीं निकल सके थे कि दूर एक आवारा कुत्ता मेरी ओर आते हुए दिखा तो धुंधले पड़ते जा रहे मेरे विचारों में एक ताज़ा विचार कौंध गया। फिर यह भी लगा कि मनुष्यों के खाने वाली चीज़ को मैं भला कुत्ते को, लेकिन दूसरे पल जो हो सो हो, विचार ने जादू सा किया और मेरे मुख से निकल पड़ा। अरे मैं चिकन नहीं खाती तो क्या हुआ, ये तो ज़रूर खाता होगा। आप दो प्लेट बिना मसाले वाला चिकन टिक्का बनाइए। क्या मैडम? कुछ नहीं, आप बिना मसाले की दो प्लेट बना दो। मेरा ऑर्डर सुनने के बाद भी वो मुझे हैरानी से देख रहा था, लेकिन उसकी जनानी ने अपने चेहरे पर आए पसीने को ब्लाउज की आस्तीन से पोंछा और टिक्का बनाने में जुट गई। मेरे बार बार पुचकारने से कुत्ता भी उधर की ओर रुककर रेहड़ी सूंघने लगा। मुश्किल से पाँच से दस मिनट बाद उसने कहा, लीजिए बन गया मेम साहब, और दोनों हाथों में कागज़ की प्लेटें लिए मेरे सामने खड़ा हो गया। कितना दाम हुआ? दो सौ रुपये। बिना मसाले के भी दो सौ रुपये? आप कहें तो मसाला डाल देता हूँ। ना ना ना, रहने दो। आप बुरा ना माने तो मैंने इसके लिए ही बनवाया है। संकोच से कुत्ते की ओर इशारा करते हुए मैंने कहा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, वैसे भी मुझे तो बेचने से मतलब खरीदने वाला खुद खाए या। कहते हुए उसने दोनों प्लेटें कुत्ते के सामने परोस दी और हाथ पैंट से पोंछकर अपनी बीबी की ओर देखने लगा। कुत्ता अपने प्राप्य को प्रेम से सूंघ कर खाने लगा। दो मिनट रुककर मैंने दो सौ रुपये निकाल कर उसे पकड़ा दिए, साथ में पचास के दो कड़क नोट, इससे मिट्टी के दिए ले लेना देते हुए कहा। दोनों के चेहरों की मुरझाई खाल छुई मुई की तरह खिलने सी लगी। छोटी आस पूरने वाली खुशी हमारे बीच मचल उठी। मुझे लगा मेरे समय के छोटे से टुकड़े पर उजला संतोष छलक आया। चुपचाप दो मिनट खड़े रहकर मैं गाड़ी की ओर मुड़ गई। थोड़ा चलकर देखा तो बेटा भी दवाई लेकर आता हुआ दिखा। दूर से उसे देखकर अच्छा लगा। उसके लिए जो नाराज़गी थी मेरे मन से ख़त्म हो चुकी थी। अरे आप बाहर क्यों? बेटा बहुत कुछ मुझसे पूछना चाहता था, लेकिन चुप साध कर उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी। त्योहारी मौसम के शोर में रात डूबती जा रही थी। मन के भीतर वाले सन्नाटे बाहरी रौनक से कम मुखरित हुए हैं, सो मेरे भीतर जो कुछ टूट कर बिखर रहा था जारी रहा। कुछ नया रचने का उत्साह मुझमें था नहीं। थोड़ी दूर चलकर गाड़ी दूसरे रास्ते पर मुड़ गई। मन में आया कि बेटे से उसकी दवा के लिए पूछें, लेकिन हलक से एक शब्द न फूट सका। मन विचलित हो अपने ठहरने का आलंबन खोज रहा था। शायद कभी कभी कुछ बातें बोले बिना भी सुन ली जाती हैं। बेटे ने अचानक मेरी ओर घूमकर बताया कि उसने अपनी दवाई भी ले ली है और मौन हो गया। मैं चाहती थी वो मुझसे बातें कर उस घटना के बारे में पूछे जो कुछ समय पहले मेरे साथ घटित हुई थी, लेकिन बेटे की ओर से जब कोई शाब्दिक हरकत नहीं हुई और मन का सन्नाटा जब सीमा लांघने लगा तो गाड़ी में लगे रेडियो के मैंने कान ऐंठ दिए। अचानक गाना बज उठा, इत्ती सी हंसी इत्ती सी खुशी।
मैंने कनखियों से देखा, केतन के चेहरे पर सहजता पसरने लगी थी। अभी आप सुन रहे थे कल्पना मनोरमा जी की लिखी हुई कहानी इत्ती सी खुशी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। कल मिलेंगे फिर किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।